Presenting sponsor Sonalika International, देश की सर्वप्रथम हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर रेंज।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आफाक। ETV पेश करता है किसान भाइयों के लिए एक ऐसी सीरीज़ जिसका नाम है Fayde ka Sauda. जी हां दोस्तों, वो किसान ही है जो आपकी और हमारे पेट की भूख को मिटाता है और वो फसलों पर अपने बच्चों की तरह सालों साल मेहनत करता है। इस तकनीक की दौर में जहां इंसान ने खूब तरक्की की है, वहीं किसानों ने भी तकनीक को अपनाया है। लेकिन देश के कुछ हिस्सों में कहीं-कहीं किसान इस तकनीक से अछूते रह गए। तो कैसे किसान इस तकनीक से अपना तालमेल बैठाएं, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Sonalika कंपनी के एक ऐसे एक्सपर्ट्स जो किसानों को देंगे नई दिशा। हमारे साथ मौजूद हैं आरपी गंगवार जी, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के जोनल हेड, और उनके साथ हैं पंकज अयाचित जी, डीजीएम मध्य प्रदेश सेल्स। आपका भी स्वागत है पंकज जी। तो गंगवार जी, बात हो रही है किसानों के फ़ायदे की, तो जाहिर सी बात है कि सवाल भी होंगे किसानों के फ़ायदे के लिए। तो आप सबसे पहले हमें ये बताएं कि किसान ज़्यादातर हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना पसंद करते हैं, और हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स होते क्या हैं? क्या Sonalika company heavy duty products बनाती है और क्या है ये?
आफाक जी, बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा है और मुझे बड़ी प्रसन्नता हो रही है कि मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में किसानों का रुझान छोटे ट्रैक्टरों से बड़े ट्रैक्टरों की ओर बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। इसका मुख्य कारण ये है कि आज का किसान बड़ा और हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर ही परचेज करना चाहता है, क्योंकि इसकी उपयोगिता आज रोटावेटर के लिए, आज डोजिंग एप्लीकेशन के लिए, लोडर्स के लिए और ऐसे अटैचमेंट के लिए बढ़ रही है जिसमें केवल हैवी ड्यूटी Tractors ही समर्थ हैं, सक्षम हैं। हैवी ड्यूटी का मतलब मुख्य तरीके से होता है टार्क बैकअप से खींचने की क्षमता। हमारा ट्रैक्टर ही एक ऐसा ट्रैक्टर है जो सेम एचपी कैटेगरी में समान हार्स पावर रेंज में एक फुट चौड़ा रोटावेटर ज़्यादा खींचता है। मैं इसको इस तरीके से बताना चाहूँगा आफाक जी, कोई ट्रैक्टर अगर 40 हार्स पावर का 5 फीट का रोटावेटर खींचता है तो सेम एचपी सेगमेंट में हमारा ट्रैक्टर 6 फीट का रोटावेटर खींचने में सक्षम है। इसके पीछे मुख्य वजह है इसकी बैकअप टार्क। इसका टार्क बैकअप बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से ही ये कम समय में अच्छा काम कर पाता है।
तो गंगवार जी, ये कहा जा सकता है कि दूसरी कंपनियों के अगर हम बात करें तो दीगर कंपनियों से आपकी कंपनी का प्रोडक्ट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और किसानों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है।
जहां हम रोटावेटर की बात करते हैं तो वहाँ बहुत ज़्यादा पावर की ज़रूरत पड़ती है। जहाँ अन्य ट्रैक्टर जो है आरपीएम जिनको लोग कहते हैं मोशन ड्रॉप कर देते हैं, Sonalika में ऐसी कोई समस्या नहीं आती है। दूसरी इसकी खूबी है हैवी ड्यूटी की, ये पूर्ण ट्रैक्टर है और संतुलित ट्रैक्टर है। पूर्ण और संतुलित को मैं आपको इस तरीके से समझाना चाहूँगा, जब ट्रैक्टर कल्टीवेटर पे काम कर रहा होता है या एम बी प्लाव पे काम कर रहा होता हो, तो अन्य ट्रैक्टर को मोड़ने के लिए लिफ्ट को ऊपर उठाना पड़ता है, अन्यथा प्रॉपर तरीके से उसकी कटिंग नहीं हो पाती है। बट Sonalika के केस में ऐसा नहीं है। और मैं कंप्लीट ट्रैक्टर के साथ साथ कहना चाहूँगा कि इसमें स्लिपेज भी नेग्लिजिबल है। तीसरी चीज़ इसमें जुड़ती है जेड ए पावर, जिसको हम कहते हैं जीरो, जीरो एक्सीलरेशन पावर। इसका मतलब यह है कि जब हम ट्रैक्टर को किसी भी इम्प्लीमेंट के साथ चलाते हैं, मैं एक एग्जांपल के साथ शेयर करना चाहूँगा। ट्रैक्टर को हम जुताई करते हैं, पीछे कल्टीवेटर लगाते हैं, और हमारे ट्रैक्टर की एक खूबी है कि इस ट्रैक्टर को चलाते वक्त हम इसको आरपीएम जीरो तक ले आएँ। जीरो का मतलब होता है इसमें मिनिमम आरपीएम जो 600 से 700 आरपीएम होते हैं, ये ट्रैक्टर बंद नहीं होता है, जबकि अन्य ट्रैक्टर जो है बंद हो जाते हैं। इन खूबियों के साथ ही हम इसको कहते हैं कि हुई ना बात हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर की।
आपके साथ पंकज अयाचित जी हैं और पंकज जी, क्योंकि आप मध्य प्रदेश के सेल्स डीजीएम हैं, तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश के किसान कितनी मात्रा में हैवी ड्यूटी को ख़रीदते होंगे? एक आपके पास आंकड़े होंगे या एक अंदाज़ा होगा तो आप बताइए हमें।
देखिए, हमने बहुत सारे आंकड़ों को एनालिसिस किया और ये पाया कि धीरे धीरे जो किसानों का रुझान है वो छोटे ट्रैक्टर से बड़े ट्रैक्टर की तरफ इसीलिए जा रहा है, जैसा कि गंगवार जी ने आपको बताया कि एक तो सॉइल मध्य प्रदेश की वैसे ही हार्ड है और प्लस हम जो इतना कल्टीवेशन कर रहे हैं तो over a period of time कुछ समय में मट्टी और सख्त होती जाती है। तो जैसे जैसे मट्टी सख्त होती जाएगी हमको उसमें ज़्यादा हॉर्स पावर के ट्रैक्टर की ज़रूरत महसूस होगी। और आज हमने देखा है कि लगभग मध्य प्रदेश में आधे ट्रैक्टर, अगर 100 ट्रैक्टर बिकते हैं तो 50 ट्रैक्टर आज की डेट में बड़े हॉर्स पावर रेंज के बिकना शुरू हो गए हैं।
मेरा एक सवाल आप दोनों से है, क्योंकि मध्य प्रदेश के किसान और छत्तीसगढ़ के किसान क्योंकि हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो आप लोग भी हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स पे ज़्यादा फोकस करते हैं बनाने के लिए, तो जाहिर सी बात है आप लोगों की लोकप्रियता तो काफ़ी होगी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के किसानों में। तो क्या ये बात कहना मुनासिब है कि आप लोगों की लोकप्रियता होगी?
जी हाँ आफाक जी, ये हम नहीं बोलते हैं, ये मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के किसान बोलते हैं। हम जब गांव में जाते हैं तो हमने तो उन्हीं से सुना है, क्योंकि आज हमारे पास 20 हार्स पावर से लेकर के 90 हार्स पावर तक की रेंज है। विभिन्न विभिन्न लैंड होल्डिंग के किसानों के ज़रूरत के अनुसार हमारे पास प्रोडक्ट हैं। छोटे किसान जो अंगूर की खेती करते हैं, जो गार्डन की खेती करते हैं, उनके लिए हमारे पास 20 हार्स पावर का ट्रैक्टर है जो कि फोर व्हील ड्राइव में उपलब्ध है। बड़े से बड़े किसान 90 हार्स पावर तक का ट्रैक्टर हमारे पास उपलब्ध है जो पूर्णतः वातानुकूलित है।
जो कि गर्मी में भी उसमें एसी यूनिट लगी हुई है। और लोकप्रियता की बात को मैं इस तरीके से दोहराना चाहूँगा कि आज हमारे पास प्रोडक्शन बहुत कम है। आज 90 दिन से 120 दिन तक की हम बुकिंग हमारे पास उपलब्ध रहती है 90 हार्स पावर के Tractors की। जहाँ तक आपने उपयोगिता की बात कही है, मैं थोड़ा सा और आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि ट्रैक्टर का उपयोग केवल खेती के लिए नहीं किया जा रहा है। आज मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में बहुत तेज़ी से विकास हो रहा है। इस विकास में किसानों का खेती के अलावा ट्रांसपोर्टेशन में यूज, लैंड को समतल करने का यूज यहाँ पर, उसके लिए हम डोजर एप्लीकेशन में यूज़ करते हैं। यहाँ माइंस बहुत हैं आफाक जी, यहाँ खदानें बहुत ज़्यादा हैं। अगर हम खदानों की बात करते हैं तो आज मैन पावर एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। तो आज ट्रैक्टर का, हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर का यूज बहुत तेज़ी से लोडिंग के लिए हो रहा है। माइन से जो हम सामान निकालते हैं और बड़े-बड़े ट्रक्स में उसके लिए हम लोडिंग के लिए जो है एक फ्रंट लोडर यूज़ करते हैं, जिसमें इसका बहुत अच्छे तरीके से उपयोग किया जा रहा है।
तो गंगवार जी, आप मुझे ये बताएं कि ये सारे प्रोडक्ट्स आपने जितने मुझे नाम गिनाए अभी के काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स आप लोगों के हैं, तो आप ये बताएं कि सारे प्रोडक्ट्स एक जगह बनते हैं या अलग-अलग प्लांट आप लोगों ने लगा रखे हैं?
जी हाँ, हमारा सारा प्रोडक्शन एक छत के नीचे ही होता है। होशियारपुर में हमारा वेल इक्विप्ड प्लांट है। इस प्लांट की क्षमता एक लाख ट्रैक्टर पर ईयर बनाने की है। लेकिन जिस तरीके से किसानों की मांग बढ़ रही है, अगर हम हिंदुस्तान की बात करते हैं तो सितंबर महीने में 45 परसेंट की ग्रोथ हमने ओवर लास्ट ईयर यहाँ दर्शाई है। मध्य प्रदेश में ये ग्रोथ हमारी बासठ परसेंट थी और छत्तीसगढ़ में सतासी परसेंट थी। किसानों की रिक्वायरमेंट के अनुसार हमें ये क्षमता अगले साल तक डेढ़ लाख ट्रैक्टर तक पहुंचानी पड़ेगी।
गंगवार जी, मुझे आपको यहाँ रोकना पड़ेगा क्योंकि वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, और आप कहीं जाइएगा नहीं क्योंकि बात चल रही है किसानों के फ़ायदे की और आप देख रहे हैं Fayde ka Sauda. अभी हाजिर होते हैं।
किसी प्रकार का कोई वजन लगाने की आवश्यकता महसूस नहीं होगी। गहरी से गहरी जुताई आप इसमें कर पाएंगे और साथ ही साथ आपका समय और डीजल बचेगा, इसका हम आपको वचन देते
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है किसानों के फ़ायदे की सीरीज़ Fayde ka Sauda में, और हम अब बात कर रहे हैं पंकज जी से। पंकज जी, आप ये बताएं कि जिस तरीके से आपने बात की हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स की इससे पहले भी, तो मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें तो ये हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स जो हैं वो किसानों के लिए किस तरीके से और ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं, ये आप थोड़ा तफसील से हमें बताइए।
हैं। देखिए, आज मध्य प्रदेश में एक चलन और अगर आपने देखा होगा हो चला है कि एक पलटी प्लाऊ आता है, मोल्ड बोल्ड एमबी।
जी हाँ पंकज जी, पलटी प्लाऊ और पंजा ये कहा जाता है कि पलटी प्लाऊ और पंजा ये खेती का जो वो कहा जाता है एक तरीका, तो हैवी ड्यूटी प्रोडक्ट्स इसमें कहाँ तक लाभदायक साबित होते हैं पलटी प्लाऊ और पंजा में?
जी जी, वो जिसको two bottom reversible mould board plough technical language में बोलते हैं, उसको किसान की लैंग्वेज में, यहाँ गाँव की लैंग्वेज में पलटी प्लाऊ बोलते हैं। तो जनरली ये पलटी प्लाऊ बहुत हैवी गहरी जुताई के लिए और जहाँ पे आपको खेत को समतल करना है वहाँ पे ये बहुत काम आते हैं। बहुत गहरी मट्टी को ये पलटते हैं। तो जब जैसा मैंने बता आपको बताया कि जब बहुत गहरी जुताई करते हैं तो नेचुरल सी बात है कि ट्रैक्टर पे इसमें बहुत ज़्यादा लोड आता है, और चूंकि यहाँ काली मट्टी मध्य प्रदेश में स्पेशली, तो जब ट्रैक्टर पे पीछे पलटी प्लाऊ से लोड आता है तो अक्सर ये देखा गया है कि ट्रैक्टर आगे से उठने की समस्याएं ट्रैक्टर में आ जाती हैं। तो जो डीलर भाई हैं या हमारे जो दूसरे मैकेनिक भाई हैं वो हमेशा किसान को ये सलाह देते हैं कि आप इसमें अगर पीछे मोल्ड बोर्ड प्लाऊ या पलटी प्लाऊ लगा रहे हैं तो आगे इसमें डोज़र ज़रूर लगाएं। या फिर आपने देखा होगा कई बार सीमेंट या मट्टी की बोरियां रख रख के आगे किसान आगे से ना उठे तो उसके जतन करता है। तो हमारे ट्रैक्टर में मैं आपको बताना चाहूँगा आपके माध्यम से पूरे मध्य प्रदेश की जनता को, किसानों को, कि ये काम करने की Sonalika के ट्रैक्टर में बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जिस तरह से हमने उस ट्रैक्टर का डिज़ाइन बनाया है और जिस तरह से हमने उसके वेट का डिस्ट्रीब्यूशन किया है आगे और पीछे, तो आप अगर पीछे भले ही पलटी प्लाव लगा के चलें, आगे आपको अगर किसी प्रकार का कोई वजन लगाने की आवश्यकता महसूस नहीं होगी। गहरी से गहरी जुताई आप इसमें कर पाएंगे और साथ ही साथ आपका समय और डीजल बचेगा, इसका हम आपको वचन देते हैं।
मतलब आगे जो वज़न लगाकर किसान मेहनत करता था उस मेहनत से बच जाएगा, कुल मिला के आपका कहना ये है।
बिल्कुल बिल्कुल, समय और पैसे दोनों की बचत।
गंगवार जी, जैसा कि इन्होंने अभी बताया कि आप लोगों ने जो टेक्नोलॉजी, जो तकनीक इस्तेमाल की है कि आप लोगों के ट्रैक्टर में आगे से वज़न लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, तो क्या है, क्या खूबी है, क्यों ऐसा किया गया, Sonalika ने कैसे इसको ईजाद कर लिया, ये थोड़ा सा बताइए।
जी हाँ, बड़ा अच्छा सवाल है आपका। पंकज जी ने बताया अभी पंजा और पलटी प्लाव के बारे में। डीजल के रेट बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, तो आज किसानों में रोटावेटर का बहुत तेज़ी से चलन बढ़ रहा है। हमारे Tractors जो है 20 हार्स पावर से 90 एचपी के समान हार्स पावर की श्रेणी में 200 किलोग्राम ज़्यादा वजनदार हैं, भारी हैं। अब आपका सवाल होगा ये 200 किलोग्राम वजन कहाँ लगाया है, तो हमने थोड़ा-थोड़ा हर पार्ट्स में, हर कल पुर्जे में ये वजन बढ़ाया हुआ है, जिसकी वजह से एक तो ट्रैक्टर हमारा ओवर डिज़ाइन हो गया, और आपने संतुलित की बात कही थी, पूर्णतः संतुलित है, आगे से उठता नहीं है, बहुत ज़्यादा वजनदार ट्रैक्टर है, कंप्लीट है, पूर्ण है, संतुलित है और इसका टार्क बैकअप बहुत ज़्यादा है। तीसरा, यहाँ बहुत तेज़ी चलन बढ़ रहा है रोटावेटर का। रोटावेटर जो कि मैंने पहले भी एपिसोड में आपको बताया था कि रोटावेटर किसानों की आज बहुत बड़ी मांग बन चुका है। आज भी किसान जब रोटावेटर ख़रीदने जाता है तो वो 60 हार्स पावर ट्रैक्टर परचेज करके लाता है, जब मार्केट में रोटावेटर की बात करता है वो 6 फीट से ऊपर नहीं बढ़ता है। हमारे पास लाइव एग्जाम्पल्स हैं।
जिस तरीके से आपने कहा था थोड़ी देर पहले मुझसे पूछा किस तरीके से आप पब्लिसिटी करते हैं कि हैवी ड्यूटी Tractors किसानों तक कैसे पहुंच पाता है। एक तो माध्यम था हमारा डीलर नेटवर्क और दूसरा माध्यम हम आज पेपर, न्यूज़पेपर में पब्लिसिटी कर रहे हैं। आपके चैनल के माध्यम से और भी न्यूज़ चैनल के माध्यम से हैवी ड्यूटी रेंज को हम किसानों तक पहुंचा रहे हैं। रोटावेटर में क्या होता है बेसिकली, ये ज़मीन में सबसे ज़्यादा ताकत लगती है रोटावेटर को चलाने में। ये एक ऐसा इम्प्लीमेंट है जिसमें सारे ऑपरेशंस एक साथ हो जाते हैं। इसमें Ploughing भी एक साथ हो जाती है, ज़मीन समतल भी हो जाती है, महीन भी हो जाती है, पर इसमें ट्रैक्टर को बहुत ज़्यादा ताकत की ज़रूरत पड़ती है। हैवी ड्यूटी होने के कारण हमारे ट्रैक्टर का बैकअप टार्क बहुत ज़्यादा है। मैं आपको आफाक जी बैकअप टार्क को कुछ इस तरीके से बताना चाहूँगा जिस तरीके से हम कहते हैं आपका दिल बहुत मजबूत है, आप बहुत बड़े आदमी हैं। ऐसी ट्रैक्टर की जब बात करते हैं मजबूती की तो बैकअप टार्क होता है, जिसमें ज़्यादा टार्क बैकअप होएगा उसका दिल उतना ही ज़्यादा मजबूत होएगा। इसकी ज़रूरत पड़ती है रोटावेटर चलाते हुए। जब हम रोटावेटर चलाते हैं तो जनरली ट्रैक्टर के आरपीएम कम हो जाते हैं, जिनको गांव में किसान बोलते हैं मोशन तोड़ रहा है। हमारा ट्रैक्टर मोशन नहीं तोड़ता है। दूसरी बात, समान एचपी की कैटेगरी में आज हम उनतालीस हार्स पावर पे छः फीट का रोटावेटर रिकमेंड करते हैं, जबकि अन्य ट्रैक्टर जो है पचास से साठ हार्स पावर पे छः फीट का रोटावेटर चलाते हैं। आज हम पचास हार्स पावर पे सात फीट का और साठ हार्स पावर पे आठ फीट का रोटावेटर रिकमेंड करते हैं, जिससे कि समय की बचत होती है, डीजल की बचत होती है और सारे ऑपरेशंस एक ही बार में हो जाते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद गंगवार जी आपका और पंकज जी आप दोनों का, आपने हमें वक्त दिया और बात की किसानों के फ़ायदे की।
किसानों की ज़रूरतों को मद्देनज़र रखते हुए Sonalika कंपनी 20 हॉर्स पावर से लेके 90 हॉर्स पावर तक के ट्रैक्टरों का निर्माण करती है। किसानों की ज़रूरतों को मद्देनज़र रखते हुए Sonalika कंपनी 20 हॉर्स पावर से लेके 90 हॉर्स पावर तक के ट्रैक्टरों का निर्माण करती है। आज के दिन में खेतीबाड़ी के अलावा ट्रैक्टरों का इस्तेमाल इंडस्ट्रियल अटैचमेंट में भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिनमें मुख्यतः front end loader, trench digger, piling operations, rig वगैरह वगैरह मुख्यतः इस श्रेणी में आते हैं।
ट्रैक्टर निर्माण करते वक्त एप्लीकेशन की ज़रूरतों को ध्यान में रख के ट्रैक्टर का डिज़ाइन किया जाता है ताकि उस एप्लीकेशन की हर ज़रूरत को ट्रैक्टर संपूर्ण रूप से पूरा कर सके। मुख्यतः किसान भाई ट्रैक्टर खरीदने से पहले तीन मुख्य चीज़ों का ध्यान में रख के ट्रैक्टर खरीदने का निर्णय लेते हैं, जिसमें ताकत, बचत और सुरक्षा। Sonalika ट्रैक्टर के इंजन्स का डिज़ाइन खास इस तरह से किया जाता है कि इसमें सर्वाधिक टॉर्क बैकअप हमें प्राप्त होता है। इसका मतलब ये है कि ट्रैक्टर में किसी भी वक्त अनचाहा कोई लोड आ जाता है, उस समय जब इंजन के आरपीएम गिरते हैं और 1000 आरपीएम तक आने के बावजूद भी ट्रैक्टर खड़ा नहीं होता है और सुगमता से इम्प्लीमेंट के साथ फील्ड में काम करता रहता है। इसी तरह से अधिक टॉर्क बैकअप होने के कारण गहरी जुताई और अच्छी बुआई में बहुत ही उपयुक्त सिद्ध होते हैं Sonalika tractors. Sonalika tractors safety के लिहाज से भी सबसे सुरक्षित माने जाते हैं। Sonalika ट्रैक्टर पूरी तरह से बैलेंस्ड ट्रैक्टर हैं। इसके वज़न को सही ढंग से बांटा गया है। अगले पहिए का वज़न, पिछले पहिए का वज़न और पूरे ट्रैक्टर के वज़न को इस ढंग से केंद्रित किया गया है ताकि ये ट्रैक्टर ऊबड़ खाबड़ सड़कों पे या ढलान वाले एरिया में भी सुगमता से काम कर सके। इसी तरह से व्हील बेस लंबा होने की वजह से Sonalika ट्रैक्टर अधिक से अधिक लोड में भी आगे से उठते नहीं हैं, जिससे ऑपरेटर के लिए सेफ्टी मिलती है। इसी तरह से पावर स्टीयरिंग होने की वजह से किसान भाइयों को थकावट महसूस नहीं होती है और 10 से 12 घंटे तक आसानी से Tractors के साथ खेतों में या सड़कों पर काम कर सकते हैं। अब आज के युग में किसान भाइयों का रुझान जो है नई नई मशीनरी की तरफ बढ़ रहा है। इसी के चलते नई नई एप्लीकेशंस में छोटे ट्रैक्टर की जगह बड़ी हॉर्स पावर के ट्रैक्टरों की ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत बढ़ती जा रही है।
आजकल पूरे देश में रोटावेटर मशीन का प्रचलन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। वास्तव में रोटावेटर एक मल्टी ऑपरेशन मशीन है, जिसके ज़रिए से कल्टीवेटर, पंजा, सुहागा, ये सभी ऑपरेशंस को एक ही मशीन के ज़रिए पूरा किया जा सकता है। रोटावेटर के इस्तेमाल से अच्छी बुआई हो सकती है, उपज भी अच्छी होगी, समय और डीजल की बचत भी होती है। Sonalika के ट्रैक्टरों को खास हर इम्प्लीमेंट के साथ मैच करके बनाया जाता है, हर रोटावेटर के साथ मैच करके बनाया जाता है, जिससे ट्रैक्टर की दक्षता अच्छी रहती है और किसी तरह की टूट फूट ना रोटावेटर में होती है ना ट्रैक्टर में होती है। बहुत सी कंपनियां रोटावेटर के बारे में बहुत बड़े दावे करती हैं, लेकिन किसान भाइयों को ये जानना ज़रूरी है कि रोटावेटर में असली तकनीक होता है रोटावेटर के रोटर शाफ्ट के आरपीएम, ट्रैक्टर के पीटीओ के आरपीएम, इंजन के आरपीएम और गियर बॉक्स का डिज़ाइन। अगर इन सभी चारों चीज़ों में समन्वय नहीं है, तालमेल नहीं है, सही ढंग से मैच नहीं किया जाता है, तो ट्रैक्टर में और रोटावेटर में टूट फूट की संभावनाएं बनी रहती हैं। Sonalika के Tractors और रोटावेटर को सही रूप से मैच करके बनाया गया है। Sonalika में हैवी ड्यूटी गियर बॉक्स लगाया गया है, ऐसे इंजन लगाए गए हैं जिनमें हाई टॉर्क बैकअप होता है और मल्टी स्पीड रोटावेटर डिज़ाइन किए गए हैं, स्पेशली Sonalika Tractors की अधिक से अधिक पावर का सही इस्तेमाल करने के लिए।
तो ये बात थी किसानों के फ़ायदे की और आपके फ़ायदे की, और हमें लगता है कि काफ़ी कुछ फ़ायदा पहुंचा होगा इन एक्सपर्ट से बात करके किसानों को और आपको। तो दोस्तों, अगली बार फिर होगी आपके फ़ायदे की बात। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पहले से भी Sonalika ट्रैक्टर चला रहा था, अब साठ लिया है तो पंजे में कम खपत करता है डीजल की, और उसमें टूट फूट भी कम आती है। मेरे पे भी पहले से भी साठ बीघा ज़मीन थी और खपत डीजल की कम है तो उससे बचत होती है आदमी की। ये थोड़ी है कि आदमी चलाता रहता है तो उसमें कभी कभी नहीं आती है। टूट फूट बहुत कम करता है, पंजे की बहुत कम खिंचाई ज़्यादा करता है और डीजल कम खाता है।
बाईस बीघा ज़मीन है, Sonalika ट्रैक्टर है, मैंने लिया है। मेरे फट्टा लगा हुआ है, पिलाऊ है, उसमें मेरे को बहुत लाभ है। मैं ट्रैक्टर चलाता हूँ और मैंने लोग बागों से कही है, इस ट्रैक्टर को लोगे तो कभी घाटे में नहीं जाओगे। Sonalika ट्रैक्टर लो, फ़ायदे में रहोगे। डीजल बहुत कम खाता है।
Presenting sponsor Sonalika International, देश की सर्वप्रथम हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर रेंज।